आज की वीडियो में इस मेथड को किस तरीके से अप्लाई करना है 2020 में जूम आप्लिकेशन यूज करते वक यही मैं आपको बताने वाला हूँ वेल बेसिकली जो जूम पासवर्ड का रिकावरी फीचर है जो मैथड है एकदम easiest है यहाँ पर आपको कोई भी ऐसा tricky मैथड यूज करने की जरूरत नहीं है बेसिक सा है आप इसको इसली अप्लाई कर सकते है अगर आप अपना जूम आप्लिकेशन का जो जूम आकाउंड का अगर आप भूल चुके हैं तो विल बेसिकली यहाँ पर जो यह जूम आप्लिकेशन है जो first time इस आप्लिकेशन को यूज कर रहे है तो उसके बार में थोड़ा से में basic information देना चाहूंगा ताकि आपको इसके basic features के बारे में पता चल जाए कि यह actual में क्या है जूम आप्लिक अगस्त का मन्त और यहाँ पर इस मन्त में this year इस application का बहुती जादा usage हो रहा है because लोग घर बेटे बेटे work from home अपना online business meeting complete कर पा रहे है just because of this zoom application तो यहाँ पर इसका जो main feature है कि आप one at a time 50 लोगों के साथ में video calling कर सकते हैं और यह इसका सबसे best part है अगर आप इसका subscription purchase करते हैं तो आपको इसके और भी advanced features जो है उसका आप easily use कर सकते हैं एक zoom application को use करते हैं तो यहाँ पर सबसे इनकेस अगर आपने आपने आपर account create कर लिया आप इसे आप इसे यूज़ कर रहे हैं बट आप some कुछ reason के वज़े से इसका password आप भूल चुके है तो ऐसे cases में आप इस zoom application का password किस तरीके से recover कर सकते हैं और मिन किस तरीके साप इसको reset कर सकते हैं तो मेरे cases में मैं भी हाँ पर मेरे zoom account का password भूल चुका हूँ और जैसे मैं आप अपना कोई password टाइप करता हूँ तो यहाँ पर मुझे login field का option आता है because same process मेरे साथ भी हुआ है So I thought let's make a video for that So इसके लिए आपको password recover करने के लिए डारेकल आपको down site में forgot password का option भी लेका डारेकल आपको इस पर click करना है Click करने के बाद यहाँ पर आपको email id यहाँ पर paste कर देना जो आपने registration के time पर जो email id यहाँ पर use किया था वो आपको यहाँ पर type कर देना उसके बाद send button पर click कर देना है उसके बाद आपके उस registered email id पर एक mail आएगा zoom application के team की तरफ से तो डारेकल आपको अपना Gmail application open करना है और यहाँ पर आपको उस email id पर login हो जाना है जो आपने registration के time पर use किया था आपको as you can see यहाँ पर मुझे mail आ चुका है जूम की तरफ से आप यहाँ बज़ रहा है 11.45 a.m. और अभी है 11.45 a.m. पर मुझे यह message आया है जैसे click करेंगे दन इसके बात यहाँ पर आपको option आ जाएगा एक password को reset करने का तो password reset करने के लिए आपको दो option है आप directly यह जो down set में आपको long link दिया है उसको आप copy paste करके भी आप प्राव इस पर अपना password reset कर सकती है तो first number पर आपको option दिया गया है click here to change your password तो directly इस option पर भी आप click कर सकते है अगर आप तुरनत apply करना चाहते है तो click करने के बाद आप directly zoom के page पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको option बिलेगा अपना zoom app का जो password है उसे recover करने का I mean reset करने का तो password set करने का भी एक तरीका है यहाँ पर आपको mention किया गया है कि किस तरीके से आपको password को set करना है तो यहाँ पर आपको कोई तीन टीजे आने चाहिए पहला तो है एक आपका alphabet उसके बाद special characters और उसके बाद digits जैसे के for example अगर मेरा नाम है राहुल तो राहुल $123 या राहुल add rate 345 इसी के similar कोई password आपको यहाँ पर set कर देना है तो यहाँ पर मैंने same ऐसा ही password यहाँ पर set के लेकिं first case capital में होना चाहिए उसके बाद small में होना चाहिए तो इसके बाद password आपको reset करने के मदारे safe कर देना उसके बाद आपका जो password है वो easily यहाँ पर change हो जाएगा और recover हो जाएगा so as you can see यहाँ पर मेरा password easily change हो चुका है तो इसके बाद face में अपना zoom application में जाओंगा और उसके बाद जो new password मैंने आपके set किया है वो यहाँ पर मैं type को दोगा उसके बाद sign in option पर click कर दोगा तो finally मैं मेरे zoom account में logged in हो गया हूँ तो इसी तरह किसे simple method का use करके आपको अपने zoom account का जो password है वो easily recover करना है so this will help you in 2020 and in future as well I hope you like this information thanks for watching have a good day